कमासिन में किसान की दस पीघे की फसल अचानक हुई बारिश के चलते सड़कर हुई खराब जिसके चलते किसान की मुश्किले बढ़ी जिहां पूरा मामला पांदा जिले के बबेरु तहसील के अंतरगत कमाशीन का है जहां पर किसान गनेश दत्रिपाठी किसान की दस पीघे की फसल अचानक हुई बारिश के चलते सड़कर खराब हो गई जबी किसान फसल भी माभी कराई हुए थे किसान ने बैंक में जाकर सूशना दी थी जिस्ते उनको ट्रोल फ्री नंबर दिया गया था उन्होंने ट्रोल फ्री नंबर पर अपनी समस्या बताई तो किसान को वासप में भेजने के लिए बताया गया था लेकिन फिर भी अभी तक किसान की किसी भी प्रकार की नहीं की गई कोई मदद जिससे किसान को रहे हैं परिशान किसान की फसल खराब हो जाने के चलते किसान को भूक आदि की कठिन समस्याओं से सामना करना पड़ सकता है जिसके चलते किसान दरदर ठोकरे खा रहे हैं फिर भी नहीं ध्यान दे रही है कोई ब्यदिकारी गण बैंक में जाकर भी सूचनत दिया गया था बैंक वालों ने अपना पल्ला चारते हुए ट्रोल फ्री नंबर दे दिया जिसके चलते ट्रोल फ्री नंबर भी किसान ने संपक किया लेकिन फिर भी नहीं निकल सका कोई हल किसान की दस भीगे की फसल अच्छानक तेज बारिश और ओला विष्टी के चलते सड़ कर हुई खराब जिससे किसान की माथे की चिंताएं बढ़ी पांदा से समबादाता धरमेंदर सिंग के रिपोर्ट लेकिन कंपनी ने आज तक न तो कोई सर्वे करने आया कंपनी की तरफ से और नाहीं मुझको कोई फोन करके जानकारी ली गई जो है क्या नाम है आपका गड़ेश तत्रपठी हामताई माध ची क्या समस्य है क्या नाम है आपका मेरा मेरा बिट्टी नाम है यह कहां कि यह कमासि कहां है कमासिन आपका क्या नाम यह चाहरा था और तो कोई समस्य है नहीं कुछ और यह चाहने वीमा वाले को पहले भी वाटस अचाहने नाम है